नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट के अंदर मैं बात करता हूं ग्यारह सौ इकसठ रुपये पिचहत्तर पैसे पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नजर आ रहा है। देखिए थ्री आवर चार्ट को अगर हम देखते हैं, लगातार एक गिरावट का सिलसिला स्टॉक में जारी है। अगर यही गिरावट जारी रहती है, नीचे की तरफ एक सपोर्ट लेकर चल सकते हैं इलेवन हंड्रेड रुपीज़ का। अगर इस सपोर्ट लेवल को भी स्टॉक ब्रेक करता है तो देखिए और निचले जो लेवल्स हैं वो भी हमें देखने को स्टॉक में मिल सकते हैं। तो सपोर्ट का यहाँ पर ध्यान रखें, स्टॉप लॉसेस लगाकर चल सकते हैं। बात करें टारगेट्स की, यहाँ से रिकवरी बनती है, एक बाउंस बैक अगर हमें देखने को मिलता है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो हैं बारह सौ, बारह सौ पचास, यहाँ तक कि तेरह सौ रुपये तक के टारगेट्स भी अचीव होते हुए महिंद्रा एंड महिंद्रा में नज़र आएंगे। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में महिंद्रा शामिल है, कंटिन्यू होल्ड करें। इन लेवल्स पर अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर अभी फ्रेश बाइंग को थोड़ा अवॉइड करें। एक रेजिस्टेंस लेवल मैं आपको दिखाता हूँ तेरह सौ दस रुपये का। जब तक इस रेजिस्टेंस लेवल को स्टॉक ब्रेक नहीं करता, कोई भी फ्रेश बाइंग हमें नहीं करनी है। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है महिंद्रा एंड महिंद्रा में। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।